नमस्कार, भारतवर्ष का गौरवशाली इतिहास यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम शक शासकों के सिक्कों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। शक मध्य एशिया में रहने वाली एक खानाबदोश जाति थी, जो मूल रूप से चीन के पड़ोस में रहती थी। वहाँ से विस्थापित होकर वह तीन समूहों में विभाजित हो गई और सरे दरिया की घाटी में आकर बस गई। वह हुंगनु अर्थात हूणों के आक्रमण से विस्थापित यूची जाति से शकों की टक्कर हुई, जिसे शक सहन नहीं कर सके और आमू नदी के क्षेत्र में भागे। परंतु वहाँ भी वूसुन से भगाए गए यूची वहाँ आ पहुँचे और वहाँ से उन्होंने शकों को भगा दिया और स्वयं वहाँ पर बस गए। अब शक दो शाखाओं में आगे बढ़े। पहले दक्षिण की ओर बढ़ते हुए किपिन अर्थात कपिश प्राचीन कंबोज पहुँचे। दूसरे हेरात के मार्ग से पश्चिम की ओर बढ़ते हुए पूर्वी ईरान आए, जो इनकी बस्ती होने के कारण शकिस्तान कहलाई। इस समय यहाँ पार्थियन शासकों का अधिकार था, जिन्होंने इन्हें आगे बढ़ने से रोका। इस झगड़े में दो पार्थियन शासक मारे गए, परंतु पार्थियन शासक मिथिड्रेट्स सेकंड ने इन्हें सीखस्तान अर्थात दक्षिणी बलूचिस्तान में रोक दिया। अब अधिकांश शक पार्थिया के अधीन हो गए, परंतु कुछ सिंधु नदी की ओर मुड़कर भारत में प्रवेश के लिए सिंधु की निचली घाटी में आ पहुँचे। यहाँ इन्होंने भारत के बख्तरी शासन का अंत कर दिया और उनके अधीनस्थ क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। अंतिम हिंद यवन शासक जिनको शकों ने समाप्त किया था, वे हिप्पास्ट्रेटस और हर्मेकस थे। यहाँ शक वोनोनीज और उसके वंशजों ने शासन किया। इनकी दूसरी शाखा जो किपिन अर्थात कपिशा होते हुए कंबोज भारत आई थी। शक शासकों के सिक्के रजत, तांबा, सीसा और पोटीन धातु से निर्मित हैं। इनके सिक्के वर्गाकार अथवा वृत्ताकार हैं। इनके सिक्कों पर खरोष्ठी और ग्रीक अथवा ब्राह्मी अथवा खरोष्ठी में लेख संस्कृत से प्रभावित प्राकृत भाषा में अंकित हैं। इनके सिक्कों पर ग्रीक देवता जियूस, पैल्लास, हेराक्लीज आदि का अंकन है। इनके सिक्कों के अग्रभाग पर प्रायः यूनानी लेख बेसिलियस बेसिलियान तथा पृष्ठभाग पर खरोष्ठी लेख रजति रजस महतस अंकित है। शिरस्त्राण के लिए शक शासक हाथी की सूंड की आकृति वाले शिरस्त्राण का प्रयोग करते हैं। कैडेसस और खजूर पत्र भी इनके सिक्कों पर अंकित मिलता है।
भारतीय आयुध, गदा, त्रिशूल आदि का भी अंकन शक शासकों के सिक्कों पर मिलता है। जिस समय तक्षशिला और उसके आसपास के क्षेत्रों में मोइज और उसके वंशजों का शासन था, उसी समय अफगानिस्तान के आसपास वानुनीज और उसके परिवार का शासन था। इस वीडियो में हमने शकों के बारे में जाना, उनके भारत में प्रचार प्रसार के बारे में जाना और साथ ही साथ शक शासकों के सिक्कों की सामान्य विशेषताओं के बारे में हमने जानकारी प्राप्त की। अगले भाग में हम अन्य शक शासकों के सिक्कों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी का हार्दिक धन्यवाद। नमस्कार।